ॐ गणेशाय नमः। ॐ श्री गुरुवे नमः। ॐ नमः शिवाय। मैं इस चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए माता श्री ललिता त्रिपुर सुंदरी का एक दिव्य अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र लेकर आया हूँ। यह मंत्र राजकल्प में मिलता है। माता श्री ललिता अंबिका को महात्रिपुर सुंदरी, षोडशी आदि अन्य नाम से भी जानते हैं और 10 महाविद्याओं में माता तीसरे स्थान पर आती हैं। माता ललिता अंबिका, महात्रिपुर सुंदरी, षोडशी आदि इन विद्याओं से भोग और मोक्ष दोनों की प्राप्ति होती है। यह स्तोत्र बहुत ही दिव्य माना जाता है। इस स्तोत्र से मनुष्य की हर प्रकार की मनोकामना पूर्ण होती है। तो इन्हीं सबको ध्यान में रखते हुए प्रारंभ करते हैं। श्री ललिताम्बिका दिव्याष्टोत्तर शतनाम स्तोत्रम्। शिवकां सुन्दर्यम्बाष्टोत्तर शतनाम स्तोत्रम्। पूर्वपीठिका। श्री षण्मुख उवाच। वन्दे विघ्नेश्वरं शक्तिं वन्दे वाणीं विधिं हरिं वन्दे लक्ष्मीं हरं गौरीं वन्दे माया महेश्वरं वन्दे मनोन्मयीं देवीं वन्दे देवं सदाशिवं वन्दे परशिवं वन्दे श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरीम्। पञ्चब्रह्मासनासीनां सर्वाभीष्टार्थसिद्धये सर्वज्ञ सर्वजनक सर्वेश्वर शिव प्रभो नाम्नामष्टोत्तरशतं श्रीदेव्याः सत्यम् उत्तमं श्रोतुम् इच्छाम्य अहं तात नाम सारात्मकम् अस्तवं। श्री शिव उवाच।
तद् वदामि तव स्नेहाच् शृणु षण्मुख तत्त्वतः। तद् वदामि तव स्नेहात् शृणु षण्मुख तत्त्वतः। एक है, दोनों समान है। मूल पाठ। ॐ महामनोन्मनी शक्तिः शिव शक्तिः शिवंगकरी। कहीं कहीं शिवंगकरी के स्थान पर शिव शंकरी शब्द भी मिल सकता है। इच्छा शक्ति क्रिया शक्ति ज्ञान शक्ति स्वरूपिणी शांत्यातीता कलानंदा शिव माया शिव प्रिया शिव माया शिव प्रिया सर्वज्ञा सुंदरी सौम्या सचिदानंद विग्रहा परात्परामयी बाला त्रिपुरा कुंडली शिवा रुद्राणी विजया सर्वा सर्वाणी भुवनेश्वरी कल्याणी शूलिनी कांता महात्रिपुर सुंदरी मालिनी मानिनी शर्वा मग्नोल्लासा च मोहिनी माहेश्वरी च मातंगी शिवकामा शिवात्मिका कामाक्षी कमलाक्षी च मीनाक्षी सर्वसाक्षिणी उमादेवी महाकाली श्यामा सर्वजनप्रिया चित्परा चिद्घनानंदा चिन्मया चित्तस्वरूपिणी महासरस्वती दुर्गा ज्वाला दुर्गा अतिमोहिनी नकुली शुद्ध विद्या च सचिदानंद विग्रहा सुप्रभा स्वप्रभा ज्वाला इंद्राक्षी विश्वमोहिनी महेंद्रजाल मध्यस्था मायामय विनोदिनी शिवेश्वरी वृषारूढ़ा विद्याजाल विनोदिनी मंत्रेश्वरी महालक्ष्मीर्महाकाली फलप्रदा चतुर्वेद विशेषज्ञा सावित्री सर्वदेवता महेन्द्राणी गणाध्यक्षा महाभैरव मोहिनी महामयी महाघोरा महादेवी मदापहा।
महिषासुर संहंत्री चंडमुंड कुलांतका, चंड मुंड के कुल का अंत करने वाली। चंड मुंड कुलांतका चक्रेश्वरी चतुर्वेदा सर्वादिह सुरनायिका षड्शास्त्र निपुणा नित्या षड्दर्शन विचक्षणा कालरात्रिः कलातीता कविराज मनोहरा शारदा तिलका तारा धीरा शूरजन प्रिया उग्रतारा महामारी क्षिप्रमारी रणप्रिया अन्नपूर्णेश्वरी माता स्वर्णकांति तटी प्रभा स्वर व्यंजन वर्णाढ्या गद्य पद्यादि कारणा पदवाक्यार्थ निलया बिंदुनादादि कारणा मोक्षेशी महिषी नित्या भुक्ति मुक्ति फलप्रदा विज्ञानदायिनी प्राज्ञा प्रज्ञान फलदायिनी अहंकारा कलातीता पराशक्तिः परात्परा। ओम। माता ललिता त्रिपुरसुन्दरी का दिव्य अष्टोत्तर शतनाम मूल पाठ यहीं तक है। और अगर आप 11, 21, 51, 108 बार पाठ करना चाहते हैं तो पहले थोड़ा ध्यान पूजन के बाद केवल मूल पाठ की ही बार बार आवृत्ति की जाती है। और फल श्रुति का भाग अंत में एक बार अवश्य ही पढ़ना चाहिए। फल श्रुति में उस स्तोत्र से संबंधित बहुत सारी गुप्त जानकारी दी हुई होती है और स्तोत्र आदि की सिद्धि में इस तरह की जानकारी बहुत ही लाभदायक होती है। फलश्रुतिः नाम्नाम् अष्टोत्तरशतं श्रीदेव्याः परमाद्भुतं या परम अद्भुतम दोनों समान है। सर्व पाप क्षयकरं महापातक नाशनम सर्वव्याधिहरं सौख्यं सर्वज्वर विनाशनम ग्रह पीड़ा प्रशमनं सर्वशत्रु विनाशनम आयुर आरोग्य धनदम, आयु आरोग्य और धन देने वाला है।
आयुर् आरोग्य धनदं सर्वमोक्ष शुभप्रदं देवत्वम् अमरेशत्वं ब्रह्म त्वं सकलप्रदम्। अग्नि स्तंभं जल स्तंभं सेना स्तंभादिदायकं शाकिनी डाकिनी पीडा हाकिन्यादि निवारणं देहे रक्षाकरं नित्यं परतंत्र निवारणम। इससे अग्नि का स्तंभन, जल का स्तंभन, विपक्ष के सेना का स्तंभन आदि होता है। शाकिनी, डाकनी, हाकनी आदि जो अन्य शक्तियां होती हैं तो उनके दुख तकलीफ से निवारण होता है, शरीर की रक्षा होती है। पर तंत्र का निवारण यानी दूसरे के द्वारा किया गया जो तंत्र आदि होता है तो उसका निवारण होता है। मंत्रम यंत्रम महातंत्रम सर्वसिद्धिप्रदम नृणाम। मंत्र, यंत्र, तंत्र आदि हर प्रकार की सिद्धि प्राप्त होती है। सर्वसिद्धिकरं पुंसाम अदृश्यत्वाकरं वरम सर्वाकर्षकरं नित्यं सर्व स्त्रीवश्यमोहनं मणिमंत्र औषधीनां च सिद्धिदं शीघ्रम एव च। इससे हर प्रकार का आकर्षण होता है, स्त्री का वशीकरण होता है, मणि मंत्र आदि, मंत्र आदि, औषधि आदि की सिद्धि भी होती है। भयश्चौरादि शमनं दुष्ट जंतु निवारणं पृथिव्यादि जनानां च वाक् अस्थानादि परोवशं नष्ट द्रव्यागमं सत्यं निधि दर्शन कारणं सर्वथा ब्रह्मचारीणां शीघ्रकन्या प्रदायकं सर्वथा ब्रह्मचारीणां शीघ्रकन्या प्रदायकं सुपुत्र फलदं शीघ्रम् अश्वमेध फलप्रदं योगाभ्यास आदि फलदं श्रीकरं तत्त्वसाधनं मोक्ष साम्राज्य फलदं देहान्ते परमं पदम। योग और अभ्यास आदि शीघ्र फलदायी होते हैं। श्रीकरम यानी लक्ष्मी की प्राप्ति होती है, मोक्ष मिलता है। और देहांते परमं पदम यानी शरीर के अंत होने पर, मृत्यु के बाद साधक परम पद को प्राप्त होता है। देव्याः स्तोत्रम् इदं पुण्यं परमार्थं परमं पदं विधिना विष्णुना दिव्यं सेवितं मया च पुरा। सप्तकोटि महामंत्र पारायण फलप्रदम। इससे 7 करोड़ महामंत्र के पाठ और जप का फल प्राप्त होता है। सप्तकोटि महामंत्र पारायण फलप्रदम चतुर्वर्ग प्रदम नृणाम सत्यमेव मयोदितम नाम्नामष्टोत्तरशतं यच्छाम्यहं सुखप्रदम। संपूर्ण पाठ आदि हो जाने के बाद माता से प्रार्थना कर लेनी चाहिए। कल्याणीं परमेश्वरीं परशिवां श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरीं मीनाक्षीं ललिता अंबिकाम् अनुदिनं वंदे जगन्मोहिनीं। अनुदिनं प्रत्येक दिन, अनुदिनं वंदे जगन्मोहिनीं चामुण्डां परदेवतां सकल सौभाग्यप्रदां सुन्दरीं देवीं सर्वपरां शिवां शशिनिभां श्रीराजराजेश्वरीं श्रीराजराजेश्वरीम्। इति श्रीमन्त्रराजकल्पे मोक्षपादे स्कंदेश्वर। स्कंद और ईश्वर दो देवता हैं, दोनों के बीच संवाद के रूप में है। स्कंदेश्वर संवादे श्री ललिता दिव्याष्टोत्तर शतनाम स्तोत्रम अथवा शिवकाम सुंदर्यम्बाष्टोत्तर शतनाम स्तोत्रम। यहाँ कुछ शब्द देख लेते हैं। ललिताम्बिका, अगर उच्चारण में कष्ट हो तो ललिता अंबिका बोल सकते हैं, समान है। दिव्याष्टोत्तर, दिव्य अष्टोत्तर स्पष्ट भी बोल सकते हैं। सर्वाकर्षकरम, सर्व आकर्ष करम के लिए है, आकर्ष यानी अट्रैक्शन, आकर्षण के लिए यह शब्द है। इस स्तोत्र की PDF की फाइल की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे द्वारा बनाई गई वीडियोस अगर आपको पसंद आती हो तो आप इसे लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि अन्य साधक जन भी इसका लाभ ले सके। धन्यवाद।